जार्खन में बिना ईपास का सफर करना पड़ा महंगा भवनातपूर में बारवाहन जब्वनातपूर से समाधा ता जितेंदर कुमार की रिपोर्ट गड़वा भवनातपूर में जार्खन सरकार ने करोना शंक्रमन पर काबू पाने के लिए 16-27 मैं तक वाहनों की आवाचाही को नियंतर्ट करने का फैसला लिया है इस दोरान बगएर ई-पास वाले नीजी पाहनों की आवाचाही पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई गई है वहीं बुधवार को गढ़वा जी लेके भवनातपूर थाना समीप थाना प्रभारी सतेश कुमार महतों ने करवाई करते हुए 12 वाहनों को जब किया है इन में से अधिकांस वाहन बिना ई-पास और ओवरलोड मामले में करवाई की गई है भवनातपूर प्रखेंट विकास पदादिकारी रविंदर कुमार थाना प्रभारी सतेश कुमार महतों अंचल पदादिकारी संदीप अनुराक टोपनो भवनातपूर थाना मोड पर वाहन चाज करते थाना प्रभारी जबत वाहनों में एक मारसल, एक कमांडर, एक जीप, आपको बता दे कि सहर के अंदर या राज़ के अंदर आने चाने के लिए इपास अनिवार है बिना इपास के पकड़े चाने पर पुलिस शुर्माना वसुले की जगड़ी करवाई कर सकती है तैनाथ पुलिस में पुर्णी सहदेवसा एसाई फिलिप टोपनों अपने तलबल के साथ मौजुद थे